हलो मेरा नाम दॉक्टर दीपक केड़ेगर है मैं सैक्याट्रिस्ट, हिप्नो धरेपिस्ट, एनलपी ट्रेनर, कोच, सेक्सोलोजिस्ट और डिएडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ अकोला में प्रेक्टिस करता हूँ काफी सारी लेडिस को प्रसूति के बाद में मानसिक बिमारी होती है मतलब कम से कम ऐसा काई आदा है कि हजार एक हजार डिलिवरी यह थी होती है प्रसूति होती है तो उसमें एक या दो लेडिस को यह मानसिक बिमारी होती है मतलब दोनों में common है मगर उनको ऐसी भीमारी होते कि जिसमें वो बाते करना जैसा irrelevant जो हमको समझतीने ऐसी बाते करना, बैकी बैकी बाते करना, हसना, या बहुत उदास हिंदा, नर्वसनेस, नीन नहीं आना, खाना नहीं खाना, और सबसे ज़्यादा जो तकलीब देना लोगों को होता है घर के लोगों को वो यह कि बच्चे के तरफ ख्याल देने का ने, बच बात लेना, ऐसा भी नहीं, कुछ अपने आप से बढ़ बढ़ करना, या कभी-कभी खुदकुशी करने की कोशिच करना, यह प्रसूति के बाद में, छे हपते क होने के चांसे, छे हपते तक होने के चांसे सबसे ज़्यादा है, अब यह जो है, यह देहातों में, तो ऐसी बाते होते हैं कि नहीं, कुछ तभी बहार का है, उसको हवा लग गई है, कुछ तभी पानी किसने पिलाने को दिया है, या किसने कुछ तभी चेटूप कर दिया, मतलब इस तरह का होते रहता है, यह एक्चुली इंगलीश में इसको बोलते है, पोस्पारटम सैकोसिस, और यह टिपिकली, मतलब बिल्कुल खास, इसको दवाम देते है, तो दवा से ही है, 101 टक्का, 101 प्रसंट ही अच्छा हो सकता है, मगर वो हमारे तलब आना ज़रूरी है, उसमें बच्चे का पालन पोशन करना, वो उसको नहीं होता है, तो उसके लिए केरे टेकर होना, पेशन क साथ में, हम आने के बाद में उसको पहले सुलात है, उसको सलाइन फिलाइन देकर, इवीफीड देकर, उसका खाना पिना बन हुआ रहता है, उसके बार में उसका इलाज करते है, दवाइयां देते है, इंजेक्शन, टैबलेट्स, जो भी यह देना है हो, और कभी-कभी कु गुष्वारी है मानसिक समस्या, यह आप काफी लोगों में देखी होंगी, आपको आपने देखा होंगा, जाना होंगा लोगों को, वे ऐसा है, तो इसमें कुछ बाहर का नहीं है, बाहर की बाधा कुछ होई नहीं है, उनको डॉक्टर के तरफ ले जाना, उसका इलाज करना क तो इसलिए आपको ये वीडेयो अच्छा लगा तो लोगेनों को शेयर करो, like करो, subscribe करो, ताके आम सद्था को मालूम बड़े कि मानसीक समस्य आप अच्हे ओ सकती है और वो अपना जीवन अच्छी तरह से इसलिए यह.. थैंक यू बरिमाजिई कर दो